हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Eklavya astrology में। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो है करियर के ऊपर और शनि के ऊपर, या ये कह लीजिए कि एक Dynamic Astrology का एक टेक्निक मैं आपको दूंगा। भले ही Dynamic Astrology क्या चीज है, देखिए ज्योतिष में दो चीजें होती है। एक होता है स्टैटिक, यानी जब आप पैदा हुए, जब आप पैदा हुए तो आपको कुछ ग्रह की पोजीशन मिली बर्थ चार्ट के अंदर, और उसी के हिसाब से जो आपका जो कुंडली है, बारह भाव है, बारह राशियां, नौ ग्रह, उसको हम काल चक्र कहते हैं, यानी समय का चक्कर। तो इस हिसाब से उसके लाइफ में कुछ ना कुछ इवेंट होते रहेंगे समय समय। एक हो गया स्टैटिक, यानी कि आप किन कर्मों के साथ जुड़ेंगे इस बर्थ में, क्या क्या कर्म आपके जीवन में आप पे करेंगे, ठीक, कौन आपके जीवन में आएगा, उनके साथ आपका किस तरीके का रिलेशन होगा, ठीक है, या आप करियर बनाएंगे तो कैसा बनाएंगे, किस तरीके का करियर होगा आपका, मतलब कि आपका जॉब प्रोफेशन किस टाइप का होगा, वो सब स्टैटिक ज्योतिष में आ गया। जब आप पैदा हुए तो कहीं ना कहीं एक एक पर्टिकुलर टाइम में आप पैदा होते हैं, ठीक। तो ज्योतिष is a web of space and time. दो जो लोग होते हैं वो सेम टाइम पे पैदा होते हैं, लेकिन एक मुंबई में पैदा हुआ, एक शिमला में पैदा हुआ, तो दोनों जो व्यक्ति है ना, they are occupying different space, मतलब कि जो जगह है वो अलग ऑक्यूपाई कर रहे हैं, तो उस वजह से सेम टाइम में पैदा होने पर भी उनका डिफरेंस आ जाएगा। तो ज्योतिष is a web of space and time, ठीक। तो इसीलिए जो ज्योतिष में है, ज्योतिष इज ऑल अबाउट टाइमिंग। जिसको ज्योतिष में टाइमिंग आ गया वही ज्योतिष है, बाकी जितना मर्जी आप फिलोसफी आप कर लीजिए, कहानियां पढ़ लीजिए, कुछ नहीं होता, ठीक। जिसको टाइमिंग आ गया उसको पूरा ज्योतिष आ जाता है। और बहुत सारे लोगों को इस टाइमिंग ही नहीं आता, इसलिए हमेशा वो जो भी उनके पास आएगा उनको रेमेडी बताते हैं। दस में से पांच लोगों को, दस में से दस लोगों को रेमेडी बताएंगे, तीन लोगों के लिए तो ऑलरेडी टाइम चल ही रहा होता है कुछ ना कुछ, तो थोड़े समय बाद वो वापिस आते हैं कि वो आपका टाइम, आपका रेमेडी काम कर गया है ना, लेकिन साथ पे काम नहीं किया। क्यों? क्योंकि टाइमिंग बड़ा इंपॉर्टेंट। बहुत बार आपसे लोग सलाह लेने आते हैं क्योंकि शादी का कब होगी, जॉब कब लगेगी, तो बहुत सारे लोगों के ऑलरेडी ट्रांजिट और दशा चल रहा होता है, विद इन थ्री टू सिक्स और वन ईयर के पीरियड में उनकी शादी होने रहती है, उनको रेमेडी की आवश्यकता नहीं होती। कुछ इवेंट टेम्परली एक्टिव करता है गोचर, जो गोचर है, ट्रांजिट है, दैट इज डायनामिक पार्ट, यानी जो चल रहा है चार्ट के अंदर, अभी क्या चल रहा है, ग्रह बदल रहे हैं, गोचर बदल रहा है, तो आपके चार्ट के अंदर क्या बदलेगा। तो जो इवेंट आप प्रॉमिस लेते हैं अपने बर्थ टाइम, जब आप पैदा हुए एक पर्टिकुलर टाइम में, तो वो जो एक्टिवेशन होता है भाई किस समय पे, किस मोड पे एक्टिव हो गया।
दैट इज अ काल चक्र ना, समय का चक्कर। समय का चक्कर देखा जाता है गोचर और दशा से कि भाई किस समय पे इसके जो प्रेजेंट के कर्म है, ठीक, और जो इसके प्रारब्ध हैं, जो दृढ़ कर्म है, जो पास्ट लाइफ के हैं, वो कब सिंक्रोनाइज करेंगे एक दूसरे के साथ, तो क्या इवेंट होगा। तो इसलिए गोचर और दशा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। आज हम गोचर की बात करेंगे, लेकिन गोचर से पहले मैं एक चीज बता दूं कि जॉब कैसा रहेगा, प्रोफेशन कैसा रहेगा, वो पहले बर्थ चार्ट के अंदर देखेंगे कि इसका जॉब, फाइनेंशियल पोजीशन, उसका करियर, इसका प्रोफेशन कैसा रहने वाला है। भाई बहुत स्ट्रगलफुल वाला है तो बार बार जॉब में बदलाव होंगे, बार बार कार्य बदलेगा, ठीक है। अगर स्टैटिक है मतलब अच्छा है तो एक जॉब में रहेगा, लंबे समय तक रहेगा, ठीक। तो प्रोफेशन का जो कारक है, यानी कालपुरुष कुंडली में जो दशम का लॉर्ड है वो है शनि, ठीक। तो एक तकनीक है, कारक से उतना हाउस देखिए जिस चीज का वो कारक, यानी कि जैसे जुपिटर से पंचम भाव संतान के लिए देखा जाता है, ठीक। जुपिटर से पंचम भाव संतान के लिए देखा जाता है, क्यों? क्योंकि जुपिटर कारक है संतान का। तो चाइल्ड बर्थ के लिए हम जुपिटर से फिफ्थ हाउस को भी लेते हैं, गोचर में भी लेते हैं और आपके दशा में भी लेते हैं, ठीक। किसी भी इवेंट के लिए कभी भी ऐसा नहीं होगा कि फिफ्थ में बैठे हुए ग्रह की दशा अंतर्दशा चल पड़ी तो आपको चाइल्ड बर्थ हो गया, नहीं। उसका संबंध फिफ्थ लॉर्ड, फिफ्थ हाउस और जुपिटर या जुपिटर से फिफ्थ हाउस से होना चाहिए, तब चाइल्ड बर्थ होता है, ठीक। तो वैसे ही प्रोफेशन की बात होती है कि सैटर्न कारक है प्रोफेशन का, मरकरी भी है, मरकरी प्राइमर है, लेकिन हम कालपुरुष कुंडली के हिसाब से चले तो शनि कारक है प्रोफेशन, यानी आपके जॉब का, कर्म का है ओवरऑल। तो शनि से दशम भाव भी करियर में उतना ही रोल प्ले करेगा, ठीक। तो शनि से दशम भाव में अगर केतु बैठा हो या शनि से दशम भाव में कोई मैलेफिक बैठा हो और वो केतु गोचर करता हुआ आ जाए शनि से दशम भाव में और कुछ दशा ऐसी चल रही हो फिफ्थ हाउस फिफ्थ लॉर्ड की, तो वो करियर में बदलाव दे सकता है, ठीक, बशर्ते शनि वक्री ना। तो शनि से दशम भाव में केतु जैसे प्लैनेट नहीं होने चाहिए, क्यों? क्योंकि वो ब्रेक देते हैं, कई बार आपको सडन ऐसा डाउनफॉल देंगे जो काफी लंबे समय तक चल सकता है। आपने देखा चालीस पैंतालीस की उम्र तक आपका बहुत बढ़िया चल रहा है, लेकिन सडनली फिर आपका ब्रेक आ गया, ठीक, तो ये दिक्कत करता है। तो जो timing of job है उसमें शनि के साथ जो ग्रह संबंध बनाए, ठीक, शनि से दशम भाव में कौन सा ग्रह बैठा हुआ है, शनि से दशम भाव का जो लॉर्ड है वो अपनी दशा अंतर्दशा में आपके जॉब में, प्रोफेशन में कुछ ना कुछ बदलाव या शुरुआत दे सकता है, यानी आपको जॉब भी दे सकता है। इवन दो जो शनि से दशम भाव का लॉर्ड होगा उसका गोचर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है टाइमिंग ऑफ मैरिज में। याद रखिए, गोचर जब हम देखते हैं तो पहले शनि का गोचर देखेंगे ढाई साल का, फिर जुपिटर का देखेंगे, फिर राहु केतु का देखेंगे, उसके बाद ये छोटे ट्रांजिट देखते हैं शनि से दशम। अगर मान लीजिए किसी की कुंडली में गुरु और शनि की युति है और शनि से दशम भाव का स्वामी भी स्वयं गुरु है, ठीक। तो अगर इस व्यक्ति के चार्ट में गुरु का गोचर जब शनि के ऊपर से हो जाएगा, क्यों? क्योंकि शनि से दशम का लॉर्ड कौन है? स्वयं गुरु है। तो शनि से दशम का लॉर्ड शनि के ऊपर जो प्रोफेशन का कारक है उसके ऊपर गोचर कर रहा है, और दशा में कहीं ना कहीं अगर टेंथ हाउस चंद्रमा से टेंथ हाउस या चंद्रमा से ग्यारहवां एक्टिव हो गया, उसको जॉब दे सकता है, ठीक है। करियर में नया अपॉर्चुनिटी, प्रोफेशन में नया अपॉर्चुनिटी दे सकता है, ठीक है। जैसे हम एक एग्जांपल से समझ लेते हैं, ये जो टेक्निक है this is just a one percent of the dynamic astrology, ठीक है। जैसे इस चार्ट के अंदर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे शनि से दशम भाव में केतु बैठा है, तो शनि से दशम भाव में जो ग्रह बैठता है उससे रिलेटेड कर्म आप जीवन में बहुत परफॉर्म करेंगे ही करेंगे। केतु है तो ज्योतिष हो गया या कुछ ऐसा प्रोफेशन जो स्पिरिचुअलिटी है इस तरीके के कार्य में लेके आएगा एक टाइम पे, लेकिन इसके जॉब में उतार चढ़ाव जरूर देगा। अब शनि यहाँ पे इस लगन में टेंथ लॉर्ड भी हो जाता है। टेंथ लॉर्ड एक अलग चीज है, दशम भाव का स्वामी एक अलग चीज है, शनि जो कारक है प्रोफेशन का वो एक अलग चीज है। हालांकि जब मेष लगन आता है तो कालपुरुष कुंडली और लगन कुंडली सेम हो जाने की वजह से शनि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शनि मंगल के साथ है, अच्छा नहीं होता शनि मंगल के साथ, इनकम देगा, लाभ देगा, बड़ी जॉब देगा, लेकिन समय समय पे ब्रेक देता रहेगा। उल्टा शनि से दशम भाव में केतु बैठा, ठीक। अब इस व्यक्ति की जॉब चली गई, जॉब में परेशानी हुई, ठीक। तो इन्होंने पूछा मेरी जॉब कब लगेगी। दशा में चल रहा है शनि में जुपिटर में मंगल, 9 अगस्त 2021 को इनकी जॉब लगी, ठीक है। शनि में जुपिटर में मंगल चल रहा है। शनि कौन है? टेंथ का लॉर्ड है, ग्यारहवें में बैठा हुआ है, ठीक। अब मंगल का प्रत्यंतर क्यों चुना गया? क्योंकि मंगल टेंथ लॉर्ड के साथ बैठा हुआ है, अगर इस चार्ट में आप देखेंगे, ठीक। दूसरा, मंगल शनि के साथ बैठा है जो कारक है प्रोफेशन का। शनि से दशम भाव का स्वामी भी मंगल है, तो मंगल का प्रत्यंतर यहाँ पे चुना गया, ठीक। दूसरी बात, जॉब कब लगेगी? भाई अगस्त के महीने में लगी। कब? जब मंगल का गोचर यानी शनि से दशम भाव का स्वामी मंगल लियो साइन में होकर के टेंथ लॉर्ड सैटर्न के साथ संबंध बनाएगा, तब जॉब लगेगा, ठीक। तो जब भी आप दशा देखें तो ये जरूर देखें कि कहीं वो शनि से दशम भाव में तो नहीं बैठा हुआ है ग्रह है जिसकी दशा अंतर या प्रत्यंतर चल रहा है। यहाँ पे दशा लॉर्ड शनि खुद दशम में गोचर कर रहा था, तो उसने जॉब तो देना ही था भाई। दो हजार इक्कीस में, दो हजार बाईस में आपने देखा कुंभ में चला गया, तो उससे पहले जॉब तो देना ही था, जॉब में परिवर्तन तो लाने ही थे। जनवरी 2020 के बाद शनि का गोचर दशम भाव में आया, ठीक।
तो अगले दो साल ढाई साल में इसने जॉब में बदलाव तो देना ही था, लेकिन कब देना, किस अंतर में, किस प्रत्यंतर में, ये हम देखते हैं बहुत केयरफुली कि किस ग्रह का संबंध दशम भाव से है, शनि से दशम भाव या शनि से है, हम उस प्रत्यंतर को चुनते हैं या उस अंतर को चुनते हैं, और फिर शनि से दशम भाव लॉर्ड का गोचर भी देखते हैं, नैरो टाइम, टाइम को नैरो करने के लिए, ठीक। तो यहाँ पे अभी दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं लेता हूँ, जैसे ये दूसरा एग्जाम्पल है, ये उसका बर्थ डेट है, ठीक। जॉब ढूंढ रहे, जॉब कब लगेगा, ठीक। अब शनि से दशम भाव का लॉर्ड कौन हो गया, सन। तो सूर्य का गोचर जब शनि के ऊपर से हो या शनि को देखे यानी नवम भाव में हो, तब जॉब लग सकता है, संभावना बन गई। माइनर पीरियड की बात कर रहा हूं, मतलब किस मंथ में, किस पर्टिकुलर, पंद्रह मई से पंद्रह जून। क्यों? क्योंकि मेरे पास कंसल्टेशन के लिए आप आए हैं अप्रैल में, दशा ऑलरेडी इस तरीके की चली है कि भाई शनि में बुध चल रहा है, बुध अगर देखेंगे तो यहाँ पे बैठा हुआ है इस व्यक्ति का मून के साथ, तो ऑलरेडी टेंथ लॉर्ड की दशा चल रही है, अंतरदशा चल रही है। शनि कारक है प्रोफेशन का, तो कारक तो है ही, तो वो अपनी दशा में रिजल्ट तो देगा ही। जैसे जुपिटर कारक होता है चाइल्ड का, तो वो चाइल्ड बर्थ देता ही है, ठीक है। लेकिन अगर मुझे नैरो डाउन कर, नैरो डाउन करना हो टाइमिंग को, तो मैं देखूंगा कि शनि से दशम भाव का लॉर्ड कौन है, सूर्य है, तो उसका गोचर कब टेंथ हाउस में या सूर्य के साथ संबंध बना रहा है, तो उस पर्टिकुलर पीरियड में उसका जॉब लगेगा। ये आप दशा प्रत्यंतर को मैच करेंगे सूर्य के गोचर के साथ, जो शनि से दशम का लॉर्ड है उस पीरियड में उसकी जॉब लगेगी, ठीक। यानी कि अगर आपके जीवन में आपको देखना है कि जॉब कब लग सकता है किसी का, तो आप ये सिर्फ टेंथ हाउस टेंथ लॉर्ड तक कनेक्टेड ना रहें, आप ये देखें कि क्या कोई ग्रह शनि या शनि से दशम भाव के साथ कोई संबंध तो नहीं बना रहा, कंजंक्शन हो या कुछ इस तरीके का हो, तो उस पीरियड में भी आदमी का जॉब लग सकता है, ठीक। जैसे एक एग्जाम्पल है, मान लीजिए ये जुपिटर, ठीक। अब दशा आई सूर्य की, अब आप कहेंगे कि सूर्य तो जी अष्टम का लॉर्ड है, लेकिन आप ये देखेंगे कि सूर्य शनि से दशम भाव में बैठा हुआ है। सूर्य शनि से दशम भाव का है, तो सूर्य इसके प्रोफेशन यानी कि इसके जॉब से रिलेटेड इवेंट देगा ही देगा। और सूर्य गवर्नमेंट का कारक है, तो इस व्यक्ति की गवर्नमेंट जॉब लगी जब सूर्य की दशा स्टार्ट हो गई। जबकि अष्टमी अष्ट, अष्टमेश है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि अष्टमेश है कैसे दे सकता है ना, शनि से दशम, ठीक।
तो शनि से दशम भाव में आप देखेंगे मार्स और मरकरी भी बैठा हुआ, तो सूर्य का संबंध, सूर्य का संबंध शनि से दशम भाव से भी है, और अगर आप देखेंगे ग्यारहवें भाव का लॉर्ड जो मंगल है उसके साथ भी है, तो उसके रिजल्ट भी देगा, ठीक है। यानी कि जिस दशा को आप सोच रहे हैं कि ये खराब हो सकती है, उस दशा में व्यक्ति को गवर्नमेंट जॉब मिल रहा है। एक आईएएस का चार्ट आपको दिखाता हूं जिनका अभी अभी सिलेक्शन हुआ, ठीक। जैसे किसी भी इवेंट के लिए सिर्फ इतना काफी नहीं है कि शनि से दशम, ये तो मैं एक, एक सूत्र आपको दे रहा हूं, अभी बहुत सारे सूत्र मैं दूंगा, राहु केतु का गोचर, शनि का गोचर, गुरु का गोचर, फिर उसको ब्लेंड करते हैं, फिर दशा को देखते हैं, फिर उसमें देखेंगे शनि से दशम का तो नहीं चल रहा है, शनि से दशम का गोचर तो नहीं आ रहा है ग्रह का, तो उस पीरियड में वो एक्टिव हो जाएगा। बहुत सारी चीजें होती हैं, मैं जस्ट एक सूत्र आपको दे रहा हूँ, ठीक। यहाँ पे बैठा हुआ है सैटर्न, सन, मरकरी, केतु और ये मार्स और राहु, ठीक। अब मैंने एक टेक्निक आपको बताया था अभी कुछ दिन पहले कि राहु का गोचर जहां पर जब मेष राशि में होगा तो मंगल राहु की युति एक्टिव हो जाएगी, ठीक। मंगल कंपटीशन को रिप्रेजेंट करता, ठीक। तो राहु का गोचर जैसे यहाँ पे हुआ अभी कुछ दिन पहले, ये मंगल राहु तो एक्टिव हो गया साथ में। इसके अलावा शनि से दशम भाव का लॉर्ड कौन है? जुपिटर। तो उस जुपिटर का गोचर जब यहाँ पे हुआ शनि के ऊपर से, टेंथ लॉर्ड के ऊपर से, तो इसको आईएएस में इस व्यक्ति का सिलेक्शन हुआ। अब आप देखें इसमें बहुत सारी चीजें हैं, मैंने बहुत बार अपनी वीडियो में कहा है कि शनि के ऊपर से जुपिटर का गोचर आपको जॉब दे सकता है, करियर में एडवांसमेंट, करियर में सक्सेस देता है, तो वो वाला रूल, रूल भी यहाँ पे लगा। दूसरा रूल आपको बता दूं कि सूर्य गवर्नमेंट होता है, जुपिटर का गोचर जब सूर्य के ऊपर से हो तो गवर्नमेंट का फेवर मिलता है, गवर्नमेंट से जुड़े कार्य में सफलता देता है, ये भी मैंने पहले बताया हुआ, तो वो दोनों भी रूल लग गए। तीसरा, शनि से दशम भाव का जो लॉर्ड है उसका गोचर भी शनि के ऊपर से, टेंथ लॉर्ड के ऊपर से हो रहा है, तो वो भी लग गया यहाँ पे। और दशा भी गुरु में राहु चल रहा है, ठीक, जो कि शनि से दशम। अब देखिए जुपिटर को देखिए ना, नीच का है। अब आप कहेंगे कि नीच का है, लेकिन नीच भंग हो रहा है। नीच भंग कैसे? परिवर्तन योग में है। दूसरा, गुरु और शनि का परिवर्तन योग है तो नीच भंग हो गया। दूसरा, शनि से दशम भाव का लॉर्ड है जुपिटर और शनि के साथ ही परिवर्तन योग कर रहा है, तो शनि के रिजल्ट यानी प्रोफेशन, क्योंकि शनि जिस चीज का कारक है उसके प्रोमिनेंट रिजल्ट जुपिटर देगा ही देगा, ठीक है ना। मल्टीपल टेक्निक्स मैंने दिया। तो जॉब कब लगा भाई? जुपिटर की दशा तो बहुत टाइम से चल रही होगी। जब जुपिटर ने शनि के ऊपर से गोचर किया, वहां पे सारे रूल लागू हो गए। शनि से टेंथ, क्योंकि सैटर्न प्रोफेशन का कारक, इस चीज को ऐसे समझिए।
कि शनि से टेंथ हाउस और टेंथ लॉर्ड का गोचर भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, लेकिन इसको आप सबसे बाद में देखते हैं। कई बार शनि से टेंथ का लॉर्ड ही चंद्रमा हो गया या शनि से टेंथ हाउस में चंद्रमा बैठा हो, तो उसको कैसे देखेंगे? उसको फिर हम डे निकालने के लिए देखेंगे, क्योंकि वो फास्ट मूविंग प्लैनेट है, बहुत जल्दी बदलता है। लेकिन अगर शनि से दशम भाव में स्लो मूविंग प्लैनेट आ जाए जैसे केतु जैसा, तो दिक्कत कर सकता है आपको, ठीक है। जुपिटर हो शनि से दशम का लॉर्ड तो आपके लिए बेनिफिट देगा जब वो शनि के ऊपर से गोचर करेगा और आपको जुपिटर का अंतर या प्रत्यंतर आ रहा हो, उस समय करियर में राइज देगा। इस तरीके से इसको यूज करिए। I can tell lot of technique, यानी कि आपको क्या देखना होता है जॉब के लिए, दशा अंतरदशा तो आप देखेंगे ही भाई, चंद्रमा से दशम, चंद्रमा से ग्यारहवां, लगन से दशम, लगन से ग्यारहवां, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है, कारक से उतना हाउस, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपने जिस्ट को निकाला हो, इसको आप टेस्ट करिएगा। पहले प्रॉमिस देखा जाता है, गोचर timing of events के लिए है, कोई नया इवेंट क्रिएट नहीं करेगा। बहुत सार, बहुत बार क्या होता है, ऐसे ग्रहों की दशाएं चल पड़ी जो फिफ्थ हाउस में बैठे खराब स्थिति में, और फिफ्थ हाउस दशम भाव से अष्टम होता है, तो आपको जितना मर्जी गोचर कर जाए आपको प्रॉब्लम देगा ही देगा। शुरुआत में आपको दिक्कतें देगा ही, आपके करियर में ट्रांसफॉर्मेशन देगा ही देगा, क्योंकि किसी भी भाव से अष्टम भाव उसका एंडिंग हो जाता है। शनि वक्री के लिए कुछ और सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट होती है, ठीक है। अगली वीडियो में एक और टेक्निक दूंगा timing of job के ऊपर, कि दशा के साथ गोचर के लगा करके हम timing of job कैसे देख सकते हैं। बहुत बार काम करता है ये चीज। अब हमेशा ऐसे नहीं होगा कि मेरा जॉब लगा तो शनि से दशम भाव एक्टिव होना चाहिए, नहीं, हो सकता है कि आपका चंद्रमा से दशम भाव, लगन से दशम भाव, या लगन से ग्यारहवां या चंद्र से ग्यारहवां एक्टिव हो रहा हो, क्योंकि वो सोर्स ऑफ इनकम को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन गुरु और शनि का गोचर बहुत मायने रखता है, बिना इन दो ग्रहों के गोचर के कोई इवेंट नहीं होता। They holds the key of timing of event, dynamic astrology in ज्योतिष। आई होप आज के लिए इतना काफी है। समझने वाले लोग समझेंगे, अप्रिशिएट करने वाले लोग अप्रिशिएट करेंगे, बाकी क्रिटिक्स मोस्ट वेलकम। चलिए लेते हैं इजाजत, धन्यवाद, प्रणाम।